Hello friends, welcome to my channel Reeta's kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ पपीते के पराठे। कैसे बनाती हूँ देखिए आप लोग, बहुत ही टेस्टी पराठा बनता है पपीते का। ये आप देख सकते हैं पपीता मैंने लिया है एक, ये करीब आधा किलो पपीता है। और मैं आटा आटा गूँथ ले रही हूँ। ये आप देख सकते हैं आटा लिया है मैंने, ये करीब तीन कप आटा है। इसमें मैं नमक डाल रही हूँ करीब आधी चम्मच। फिर इसको मैं मिला देती हूँ अच्छे से। इसमें ऑयल डाल रही हूँ, दो से तीन चम्मच मैं ऑयल डाल रही हूँ रिफाइंड। आप चाहे देसी घी भी डाल सकते हैं। इसको भी अच्छे से मैश करके मैं पानी डाल रही हूँ। अब उसको मैं गूँथ लेती हूँ अच्छे से। अब ये पपीता है, कच्चा पपीता है, इसको मैं कट कर लेती हूँ छील के। ये आप देख सकते हैं मैंने काटा है, अभी छील लिया है मैंने। अब इसे मैं कद्दूकस कर लेती हूँ। तो इस तरह से कद्दूकस में इसमें छोटे साइज़ से करूँगी। ये आप देख सकते हैं मैंने घिस लिया, इसमें नमक डाल रही हूँ। नमक डाल के इसको पाँच मिनट के लिए आप छोड़ दीजिएगा इसी तरह से। इसको मैंने निचोड़ लिया है। ये आप देख सकते हैं इस तरह से मैं करके इसको पानी को निकाल दूँगी। आप चाहे तो इसको कपड़े में भी लगा के कर सकते हैं। मैं इसे हाथ से अच्छे से निचोड़ देती हूँ, जैसे मूली को निचोड़ते हैं बिल्कुल इसी तरह से पानी निकल जाता है इसमें। ये देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं मैंने अच्छे से पानी इसका निकाल लिया है। अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ ये लाल मिर्च पाउडर है, अजवाइन है, हरी मिर्च, धनिया पत्ती, इन सबको मैं डाल देती हूँ इसमें। इन सबको भी अच्छे से मैं मैश कर देती हूँ। आप लोग ज़रूर इसको बनाना, बहुत टेस्टी होता है और हेल्दी पपीता तो हेल्दी होता ही है, कच्चा पपीता। इसके पराठे बहुत अच्छे बनते हैं। ये आप देख सकते हैं मैंने इसे मैश कर दिया है अच्छे से। ये आटा है, आटा मैंने गूँथ के रख लिया है। ये इस तरह से एक मैंने लोई लिया है, बड़े साइज़ का है। मैं हल्का से इसको बेल लिया है मैंने आटा लगा के। अब इसके ऊपर मैं करीब छोटे चम्मच से दो चम्मच करीब डालूँगी पपीता। अब इसको मैं ऐसे गोल करके इसको कर दूँगी इस तरह से। अंदर स्टफिंग मैंने कर दिया है। अब इसे बेल लेती हूँ। ये आप देख सकते हैं ये बेल गई है। अब इसे मैं तवे पे डाल रही हूँ। मैं नॉन स्टिक तवा है, आप किसी भी तवे पे डाल सकते हैं।
ये एक साइड हो गया है, अब दूसरे साइड में पलट रही हूँ। ये आप देख सकते हैं। और हो गया है, इस साइड भी हो गया है। और इसमें ऑयल डाल रही हूँ। ऑयल भी थोड़ा अच्छे से डालेंगे तभी अच्छे से पराठे बनेंगे, करकरे पराठे बहुत ही अच्छे से। खस्ते टाइप के पराठे बनते हैं ये वाले। अगर आप आटे में ऑयल डालेंगे तो खस्ते टाइप के पराठे बनते हैं, बहुत ही अच्छा, बहुत टेस्टी। इस तरह से दबा दबा के सेकेंगे इसको हम लोग। ये आप देख सकते हैं, दोनों तरफ़ मैंने ऑयल अच्छे से लगा दिया है। दबा के मैं पराठे सेक रही हूँ। ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। ये आप खाइए, बहुत ही अच्छा बनता है। ये आप देख सकते हैं, ये पराठा बन चुका है। अब बगैर पराठे के साथ धनिया चटनी तो चाहिए, बगैर चटनी के तो अधूरे हैं। ये इसके लिए मैं क्या क्या ले रही हूँ चटनी के लिए देखिए। ये मैंने धनिया पत्ती लिया है, ये टमाटर है, आधा टमाटर, लहसुन कलियाँ हैं पाँच से छः कली, नमक है, खटाई और ये हरी मिर्च है। हरी मिर्च मैंने तीन डाला है, आप लोग अपने हिसाब से तीखा डाल सकते हैं। इस तरह से चटनी बनाइए, बहुत ही टेस्टी चटनी चटनी बनती है। पराठे के साथ तो चटनी मज़ा ही आता है, बगैर पराठे के साथ चटनी नहीं अधूरा होता है। ये आप देख सकते हैं बन गई है चटनी। अब मैं प्लेट में सर्व कर ली हूँ। ये आप देख सकते हैं, देखने में बहुत अच्छा लग रहा है, खाने में भी ऐसी टेस्टी है। अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलिए, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.